Hello Friends, मैं हूँ रूपं, रूपं किचन रेसिपी में आप सभी का स्वागत हैं इस होली के तेवहार में हम ऐसी डिश बनाएंगे, जो की बनाते हैं सब घरों में तो Friends, आज हम बनाएंगे होली स्पेशल डिश, खुए की घुजिया गुजिया ये हर घर में बनती है और सबको पसंद आती है और बहुत आसाने से बनती है और जल्दी बन जाती है आईए बनाते हैं Holy Special Dish खोय की गुजिया खोय की गुजिया बनाने के लिए किन चीजों की अवशकता है ये देख लेते हैं यहां पर मैंने 200 ग्रांग खोय लिया है मैंने यहां पर market का खोया यूजिने किया है मैंने यह खुद घर पे बनाया है अगर यह खोया बनाने की रेसिपश आपको देख नहीं है तो मैंने इसका लिंक character description box में दे दिया है तो आप वहां पे ख्लिक करके छोया बढ़ने की रेशिपिड है घर बादं के को पाइना और पाशा पाउच alternatives सबसे पहले हम भुज्या बनाने का आटा लगा लेते हैं यहां पर मैंने एक बावल लिया है यह मैंने मैदा लिया है इसमें मैं डालूगी घी इसको मैं पहले अच्छे से मिक्स कर लूँगी आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छे से घी लग गया है मैदे में अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका डोब बना लूँगी पानी एकदम से नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके डालना है बिल्कुल नरम आठा लगाना है इसका अब देख सकते हैं मैं अमली दबा लगा के भी देखती हूँ अब देख सकते हैं अच्छे से अंदर दब रही है और आठा फूल के ऊपर आ रहा है इसको हम 15 मिंट के लिए सेठ होने के लिए रख देते हैं आटा सेट होने तक हम गुजय की स्टफिंग बना लेते हैं यहां पर यह खोया है खोया कमे थोड़ा सा मसल लेती हो अच्छी से इसमें हम डाल देंगे खांड अपने स्वादनों सर डालना अगर ज्यादा मीठा पसंद है तो ज्यादा डाले अगर कम पसंद है तो कम डाले ब तो कंद्द कर्के रुखा हुआ था है आट मिक्स कर लेते हैं है है यहां पर बुज बनाने के टयार हो गया है तो अब हम हम पश्चे बनाना स्टफिंग शूर बना लेते हैं इस तरह से एक लोई बना लेते हैं और इसकी पूड़ी बेलते हैं यहां पर हमें कुछ सूखा आठा भी चाहिए हम इसमें मिलाएंगे और इसकी पूड़ी बेलेंगे आपर हमने पूड़ी बेल दी है अब हम यहां पर मोल्ट लेंगे और इसमें जोड़ा सा आठा लगा देंगे इसमें पूड़ी रखेंगे और एक साइड इसको अच्छे से दबा लेंगे और अब हम इससंटफिंग इसमें भरेंगे इस तरह से इसमें स्टफिंग भर देंगे इसको बंद करना है तो सबसे पहले हम इसमें साइड में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे इसे किनारों पे पानी लगाएंगे इससे क्या होगा कि दूसरे साइड की पूरी है वो इसके ऊपर अच्छे से चिपक जाएगी और यह कर इसका मोल को मोल लेते हैं और इसको दबाते हैं अच्छे से दबाके इसका जो एस्ट्रा आटा है वो अटा देते हैं आप देख सकते हैं बिल्कुल ही अच्छी और डिजाइन गुज्या बनकर तयार है इसी तरह से हम सारी गुज्या बना लेंगे अब देख सकते हैं यहां पर हमने सारी गुज्या बना कर तयार कर दी है अब हम इसको डीप फ्राइ करेंगे ग्यास पर कड़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है तेल गरम हो जाए तो फिर हम इसमें एक एक करके गुज्या डालेंगे और तलते जाएंगे यहां पर हम एक बार तेल गरम हुआ या नहीं हुआ वह चेक कर लेते हैं यहां पर मैंने मेदे की गोली डाली है वह बिल्कुल तैयर के उपर आई है इसका मतलब तेल गरम हो गया है इसकी फ्लेम बिल्कुल ही लो कर देती हूँ और इसमें अभी एक एक करके गुज्या चोड़ देती हूँ अब देख सकते हैं यहां पर गुज्या बिल्कुल तल चुकी है इसको मैं निकाल लेती हूँ एक प्लेट में इसको मैं टीशू पेपर पे निकाल लेती हूँ आप देख सकते हैं यह भी गुज्या इसमें डाल देती हूँ इससी तरह से मैं सारी गुज्या तल लेती हूँ और एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ नेक रहा है यहां पर यह meter को लाइक करें कमेंट्स करें शेयर करें और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और पास में दे गए बेल आइकोन को क्लिक करना ना भूले तो फ्रेंड्स मिलते हैं और एक नए रेसिपी लेके नए वीडियो में तब तक के लिए कि बाइब तक को